है गाइस जो लोग मुझे नहीं जानते मेरा नाम है अमिज जैन सो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं अन्बॉक्सिंग एसेवन स्टार की और जो मैंने मंगवाया है बैंगू.com से और मैंने 64GB का कार्ड भी मंगवाया है स्टार के लिए जो मैंने मंगवाया है Amazon.in से तो चलिए अन्बॉक्सिंग करते हैं और मैं दिखाता हूं आप लोगों को कि क्या कुछ हमें साथ में मिलता है एसेवन स्टार के और जो मैंने मेमरी कार्ड मंगवाया है क्या वह रियल इतना फास्ट है कि 4K वीडियो को रिकोड कर पाएगा एसेवन स्टार के लिए तो चलिए लेस जंप डिरेक्ली टुदी एसेवन स्टार ओके गाइस तो यह है हमारा एसेवन कैम और चलिए होता है फ्रेम पर सेकंड तो यह त्री डिफ्रेंट लेंग्विजिज में इसके बारे में दिया हुए है कि 166 एंगल पर वाइड एंगल पर शूट करता है इमेज को 16 मेंगा फिक्सल तक यह कप्चर कर सकता है और वीडियो को 4K तक शूट कर सकता है 30fps पर इमेज जेपीज में शूट करता है और वीडियो के MP4 में 1000 एमेज की रिमेवल बैटरी साथ में आती है और 128 GB तक सपोर्ट करता है मेमरी कार्ड को तो कनेक्शन में मीनी वेस्वी माइक रोएश्डियमाई वाइपा एक्टेनल माइक और एस जेकेम रिमोट कंट्रोल ऑप्शनल में मिलता है सब्सक्राइब करते हैं तो इसलिए मैंने इसको ओडर किया था तो चलिए तो यह है हमारा छोटा सा सब्सक्राइब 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 तो यह सब्सक्राइब निचे हमें बहुत सारी सब्सक्राइब नहीं मिलती है तो यह आपको ची माउंट मिलता है साथ में दो ची माउंट है स्ट्रेट वाले तो एक और है ची माउंट सब्सक्राइब आप है कि बाइस साइकल और मुड़ियों के लिए हैंगल दो के लिए यह कुछ और इसके लिये लिए यह फ्रीम है जो आप लगा सकते हैं अगर आपको वोटर मेरी लाइंद डियूज नहीं मेर नोर्मल यूज़ करना था यह यूज़ कर सकता है तो यह एक लगाने के लिए हैं और यह कुछ एक्स्टेंशन से और दोस्तों इसके साथ टैच डिस्प्ले भी आती है बट जो मैंने रिव्यूज देखें हैं या पड़े हैं तो इतनी ज्यादा अच्छी नहीं रहती है वोटर में तो आप नॉर्मल यह करना चाहते हैं तो यहीं यूज और आपको सग्ग होगा इसी को यूज़ करने के लिए नए तो यह इसी घाइड है wax पड़ी एक्रवारे में नहीं पता है तो ज्यादा कैसेसे यूज़ करना है कहां पर क्या बटन है कैसे-स या काम करता है इसमें त्ब दिया हुआ है और यह कुस्स टिकर्स isso है और एक मैं मैंने मंगवा है था Amazon से ये 64 जीवी का Samsung का इवो प्लस स्टी तो रीड स्पीड ये 100 Mbps तक सपोर्ट करता है और राइट स्पीड हंडर सॉरी 60 Mbps तक Class 10 3 का ये है 4K Ultra HD सपोर्ट करता है चलिए इसको भी मैं डाल के देखूंगा और टेस्ट करूँगा कि ये कैसे क्या काम करता है तो चलिए पहले हमारा इसको मैं बाहर निकाल लेता हूं तो इसको खोलने के लिए आपको छोटा सा बटन ने जो आपको प्रेस करना है और इसको पीछे से तो यह है हमारा सब्सक्राइब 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 करने के लिए आपको यह पावर बटन दवाना है दवाई रखेर तीन चाहिंड तक और आपको अवाज सुनाई देगी ओन होने पर इते लिए मैं मेमरी कार्ड भी निकाली लेता हूं साथ में और आप लोगों को डाल के दिखाता हूं तो यह मेमरी कार्ड वोटर रजिस्टेंट हीट रजिस्टेंट एक्सरे रजिस्टेंट और मेंगनेट प्रूफ इसमें चारों फैसलिटीज और टैनियर की लिम्टीर वरंटी के साथ आता है यह इसका डप्टर इसको रख देते हैं यह बाद में यूज आएगा हमारे चलिए इसको डालते हैं तो आप इसको डालें तो आपको थोड़ा सा हार्ड फील होएगा तो घब्राइए मत कहीं पीन वेकर ना तूट जाए तो कुछ कोई प्रोब्लम नहीं यह थोड़ा सा हार्ड है डालने में बट सरी फीटिंग आती है तो देखिए इसने उठावी लिए 59.6 जीबी 64 में आपको यह शो कर रहा है मैं ट्राइब कर देखिए 59.6 जीबी 64 में से उठा रहा है तो अच्छ देखिए तो कापी स्मूथ है तो अभी यह कैम्रा मोड में इसको वीडियो मोड में डालने के लिए हमें सेटिंस में जाना होगा थो इसको दबाइंगे तो यह फोटो में जाने के लिए आपको Power Button दबाना पड़ेगा एक बार तो अब हम Switch हो गए है Video Mode में तो Video Mode में आपको यह वीडियो का आइकन दिखेगा इधार यह छोटा सा तो अगर आपको Settings चेंज करनी है वीडियो की तो बाप किसे Settings Button को दबाएंगे एक बार तो यह हमारी Video Quality आ गई है तो फाइन पे सेट है रिजोलुशन तो वन जिरो पे सेट है तो मैं इसको 4K कर देता हूं यह 4K पे है शूट करने के लिए इसको दबाना है हमें तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं इसकी क्वालिटी और बाद में मैं सारी वीडियो डाल दूँगा जो मैं इसे शूट करने वाला हूं चलिए गाइस इस वीडियो में इतना ही मिलता हूँ मैं आपको अगली वीडियो में अगर आप लोगों ने मेरे लखनाओ के विलोग्स नहीं देखे हैं तो मैं लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ मां गो चेक आउट एंड शेर यूर रिव्यूज और अगर आपको व